सो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं रेडमी की तरफ से आने वाला, जैसे कि आप सभी को पता है कुछ ही समय पहले रेडमी की तरफ से आया था redmi note 10, जो कि काफ़ी एक बजट फॉर वैल्यू मनी हम कह सकते हैं कि बजट फॉर वाला कैटेगरी का एक मोबाइल था, जो कि हमें लगभग ग्यारह हज़ार के रेंज में देखने को मिलता था। और उसका जो कैमरे का सेटअप था प्लस जो उसका लुक एंड डिज़ाइन था वो भी उसको काफ़ी प्रीमियम बनाता था और उसने एक मार्केट में काफ़ी अच्छी प्लेस बना लिया। और वहाँ पे उसने काफ़ी अदर जो मोबाइल ब्रांडेड हैं उनको भी उन्हें काफ़ी कम्पीट किया। तो ऐसे ही चलते हुए यहाँ पे एक नया मॉडल आया रेडमी की तरफ से, जो कि redmi note 10s करके आया है। और अभी हम बात करें मार्केट में ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, बट अभी इसके कुछ पीस जो हैं वो बेचे गए हैं, कुछ चीज़ें निकल के आई हैं जो कि review यूनिट्स वगैरह हैं वो दी गई हैं और बस जल्दी ही हमें देखने को मिल जाएगा मार्केट में भी। और काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है और एक कह सकते हैं कि पंद्रह हज़ार की रेंज से नीचे एक अच्छा स्मार्टफोन हो जो कि कैमरे वाइज भी काफ़ी अच्छा है। और इस मॉडल के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जानेंगे इस video में कि क्या ये आपके लिए अच्छा हो सकता है, क्योंकि देखिए जो भी कोई यूज़र रहता है उसको अपनी यूजेस के हिसाब से ही किसी मोबाइल को सिलेक्ट करना है कि उसे कैमरे वाइज चाहिए या उसको परफॉर्मेंस वाइज चाहिए या उसको ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहिए। तो ये सारी चीज़ों के जो कन्फ्यूजन्स है वो आज इस video में दूर हो जाएंगे। तो गाइस video में एंड तक बने रहिए। आज इस मोबाइल के बारे में हम जानेंगे इस video में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कि कौन सा कैमरा सेटअप है, कब तक हमें मार्केट में देखने को मिलेगा, क्या प्राइस वगैरह रहेगा और जो डिटेल review है। तो गाइस video में एंड तक बने रहिए। उससे पहले गाइस अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही में बेल आइकन को ऑल करिए ताकि नेक्स्ट video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके जैसे ही video हमारी तरफ से अपलोड हो। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं बिना समय गवाए। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की, क्योंकि जो भी कोई मोबाइल होता है उसकी जो डिस्प्ले है वो काफ़ी मेन रोल प्ले करती है किसी भी स्मार्टफोन के मामले में। क्योंकि आज के समय में अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छी अच्छी डिस्प्लेस हमें देखने को मिलती हैं मोबाइल्स में, चाहे वो पंद्रह हज़ार की रेंज में बात करें या बीस हज़ार में, और बीस हज़ार के ऊपर तो ऑलमोस्ट सारे ही मोबाइल्स अच्छी डिस्प्ले के साथ आते हैं। क्योंकि जो मेन पहला स्टेप है वो डिस्प्ले ही होता है कि सेट जैसे ही देखते हैं हम लोग तो हमें अगर देखने में अच्छा लगता है, उसमें जो लुक एंड डिज़ाइन है और उसके बीच में जो कंटेंट है वो अच्छे लगते हैं, तो आगे की बात हम करते हैं और आगे जो भी चीज़ें हैं वो परफॉर्मेंस हम देखते हैं। तो यहाँ पे अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो हमें एमोलेड पैनल देखने को मिलता है जो कि 6.43 इंचेस के साथ आता है। और यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी पीक ब्राइटनेस की तो हम यहाँ पे 450 निट्स तक इसको पीक ब्राइटनेस इसकी देख सकते हैं। जहाँ पे कहने का मतलब यह है कि अगर हम इसको डे लाइट में भी यूज़ करेंगे तो हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं वहाँ पे देखने को मिलेगी। कि जैसे कभी-कभी हम ऐसा करते हैं कि अगर धूप वगैरह में यूज़ करते हैं सनलाइट में, तो हमें थोड़ा सा हाथ रख के डिस्प्ले के ऊपर देखना पड़ता है कुछ मोबाइल्स में जहाँ पे हमें थोड़ा ब्राइटनेस कम देखने को मिलता है, बट यहाँ पे हमें 450 निट्स का ब्राइटनेस देखने को मिलेगा जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। और उसको हम पीक ब्राइटनेस की अगर बात करें तो हम 1100 निट्स तक उसको ले जा सकते हैं। That means कि हमें बिल्कुल धूप में कोई टेंशन वाली बात नहीं, काफ़ी अच्छी ब्राइट डिस्प्ले में देखने को मिलेगी।
और उसके साथ साथ में यहाँ पे हमें एमोलेड पैनल देखने को मिलता है। That means कि जिसको हम कह सकते हैं कि ब्लैक को बिल्कुल ब्लैक दिखाता है और जो पिक्चर क्वालिटी है वो काफ़ी इंप्रूव हमें देखने को मिलती है as compare to IPS display. तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे हमें देखने को मिलती है एमोलेड डिस्प्ले। और उसके बाद में अगर हम यहाँ पे बात करें प्रोटेक्शन की, तो हमें यहाँ पे हमें गोरिल्ला ग्लास थ्री प्रोटेक्शन देखने को मिलती है, जो कि अगर हाथ से थोड़ा बहुत छूट भी जाए मोबाइल तो कोई दिक्कत आने वाली बात नहीं है। पहली बात जो साथ में केस मिलता है अगर उसका यूज़ करते हुए हम इसको यूज करेंगे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं आने वाली। अगर थोड़ी ऊंचाई से भी गिर जाता है पॉकेट वगैरह से डालते समय तो कोई प्रॉब्लम वहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलेगी। नेक्स्ट अगर यहाँ पे ओएस की बात करें तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है एंड्रॉयड की तरफ से 11 और MIUI का 12.5 वर्जन हमें देखने को मिलेगा, जो कि अभी न्यू ही लॉन्च हुआ है और काफ़ी अच्छे फीचर्स है उसके बारे में। अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम आपके लिए लेके आएंगे, जहां पे MIUI 12.5 का काफ़ी ओवरव्यू देखेंगे और जो भी उसमें फीचर्स वगैरह आए हैं उन सब के बारे में डिटेल में वीडियो बना देंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे प्रोसेसर वगैरह की, तो यहाँ पे हमें मीडिया टेक की तरफ से आने वाला Helio G95 processor देखने को मिलता है, जो कि 12 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर के साथ आता है, जहाँ पे परफॉर्मेंस हमें काफ़ी इन्हेंस देखने को मिलेगी। और वैसे भी आप सभी को पता है कि हीलियो G90 और G95 जो 90 सीरीज है ये काफ़ी बेस्ट परफॉर्मेंस देती है हमें एज़ कम्पेयर टू जिस प्राइस सेगमेंट में हमें देखने को मिलते हैं उस हिसाब से काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलेगी। और जैसा कि अभी हमने रिसेंटली अगर रियलमी की बात करें तो वहाँ पर हमें रियलमी 6 हो गया, 7 हो गया, यहाँ पे G90 और G95 हमें प्रोसेसर देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे प्रोसेसर माने जाते हैं एक बजट कैटेगरी को देखते हुए। CPU की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर उसके कोर्स की बात करें तो हमें देखने को मिलता है यहाँ पे ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जहाँ पे अगर हम बात करें दो कोर हमें 2.05 गीगाहर्ट्ज़ कॉर्टेक्स A76 देखने को मिलता है और वहीं पे हमें six core 2.0 gigahertz Cortex A55 देखने को मिलेगा, जहाँ पे परफॉर्मेंस पहले बता दिया गया है काफ़ी हमें इनहेंस देखने को मिलेगी। GPU की बात करें तो यहाँ पे माली G76 MC4 हमें देखने को मिला है, जो कि काफ़ी अच्छी ग्राफिक्स रेंडरिंग करने के लिए हमें काम आएगा। उसके बाद में अगर हम बात करें इसके स्टोरेज की तो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है sixty four G B storage six G B RAM के साथ, one twenty eight G B six G B RAM के साथ और one twenty eight G B eight G B RAM के साथ। और स्टोरेज टाइप की अगर हम बात करें तो हमें देखने को मिलता है UFS 2.2, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे हम मेमोरी कार्ड को लगा सकते हैं और अपने इसको स्टोरेज को एक्सटेंड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि हमें अगर ज़्यादा स्टोरेज की भी ज़रूरत है तो हम अपने उसको स्टोरेज को एक्सटेंड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम फीचर्स की बात करें कैमरा को लेकर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आज के समय में, क्योंकि सभी को सेल्फी वगैरह या फ़ोटो वगैरह क्लिक करनी होती है अपने मोबाइल से। मेन पर्पज़ भी काफ़ी लोगों का यही रहता है कि जिससे काफ़ी अच्छी वीडियो हमारी रिकॉर्ड हो सके और काफ़ी अच्छी फ़ोटोज़ वगैरह हम क्लिक कर पाए। तो उसके लिए यहाँ पे हमें क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, यहाँ पे प्राइमरी सेंसर हमें देखने को मिलता है 64 मेगापिक्सल्स का और एफ वन पॉइंट 8 अपर्चर के साथ। और सेकेंडरी कैमरे की अगर बात करें अल्ट्रा वाइड, तो हमें 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलेगा। उसके साथ एक 2 मेगापिक्सल का कह सकते हैं कि डेप्थ सेंसिंग के लिए और एक 2 मेगापिक्सल का माइक्रो शॉट्स के लिए हमें कैमरा देखने को मिलेगा। जहाँ पे हमें क्वाड कैमरा सेटअप पीछे की साइड में दिया गया है रियर कैमरे में, और काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस है, काफ़ी अच्छा कैमरे की जो क्वालिटी है वो हमें देखने को मिलेगी यहाँ पे। और इसके साथ साथ में जो कैमरा है उसके जो मेगापिक्सल्स हैं और उसके जो पिक्चर प्रोसेसिंग होती है वो सीपीयू पे भी डिपेंड करती है। तो सीपीयू भी अच्छा है, कैमरा भी अच्छा है, तो हमें काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पे रिकॉर्डिंग को लेकर, तो हम बैक कैमरे से 4K रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 फ्रेम पर सेकंड्स पे, और 1080p हम कर पाएंगे 30, 60 और 120 एम पी एस पे। और उसके बाद अगर हम 720 की बात करें तो हम ninety six, nine sixty F P S record कर सकते हैं 720 पे। तो स्लोमो कह सकते हैं कि काफ़ी इम्प्रूव्ड है, बहुत ही अच्छा स्लोमो देखने को हमें इस मॉडल में देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट अगर सामने की ओर सेल्फी कैमरे की बात करें तो यहाँ पे देखने को मिलता है 13 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फाइव अपर्चर के साथ, जो कि काफ़ी अच्छा कैमरा में देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी हम उससे ले सकते हैं। बाकी जब मॉडल हाथ में आएगा तो हमें पता लगेगा एग्जैक्ट उसकी परफॉर्मेंस क्या है। फिलहाल के लिए इतना ही। और बाकी अगर हम बात करें यहाँ पे इसके नेटवर्क वगैरह की, तो हमें ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिल जाता है, जीपीएस है, एनएफसी है, इंफ्रारेड हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है और यूएसबी टाइप सी 2.0 देखने को मिलती है। और यही सारे फीचर्स हैं उसके सब। सेंसर की बात करें तो सारे ही ऑलमोस्ट सेंसर देखने को मिल जाते हैं हमें इस मॉडल में। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आती है, जो कि 33 वाट की फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट करती है। दैट मीन्स कि लगभग वही 50 टू 55 मिनट्स में हम कंप्लीट फ़ोन को 0 टू 100% चार्ज कर सकते हैं। और अगर ऐसे जो 33 वाट की चार्जिंग है ये काफ़ी इम्प्रूव्ड चार्जिंग होती है कि अगर हमारे पास 10-15 मिनट का भी टाइम है तो हम उसको यूज़ करके और कम से कम 3-4 घंटे 5 हम अपने मोबाइल को आराम से चला सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी एक चीज़ है। तो गाइज़ video में आज मैं इतना ही। अगर video आपको अच्छी लगी है तो video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन को ऑल करिएगा। और गाइज़ अगर video में कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए।